जी हाँ स्टूडेंट्स, इस वीडियो में लाइव डेमो पूरा प्रोसेस बताएंगे कैसे आप लोग CMA foundation December 2024 का एग्जाम फॉर्म फिल करोगे। पूरा पेमेंट करके दिखाएंगे, साथ में एप्लीकेशन प्रिंट आउट करके दिखाएंगे, कैसे समझोगे कि आपका सही तरीका एग्जाम फॉर्म फिल हुआ या नहीं हुआ। और हाँ स्टूडेंट्स, इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीएमए रिलेटेड एक भी अपडेट और नोटिफिकेशन मिस ना हो। और हाँ, वीडियो देखने के बाद सीएमए के हर ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप हो, टेलीग्राम ग्रुप हो, डायरेक्ट अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। गूगल पे सर्च करना है ICMAI। जैसे ही गूगल पे सर्च करोगे ICMAI ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। इसके बाद क्या करना है, स्टूडेंट्स वाला सेक्शन, एग्जामिनेशन वाला section, online exam form application, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक करना है, यहाँ से फाउंडेशन को सेलेक्ट करोगे और क्लिक here पे क्लिक करोगे। ध्यान से बातें को सुन लीजिए। CMA foundation December 2024 का एग्जाम फॉर्म फिल करने का आखिरी डेट 15 अक्टूबर 2024 है। और हाँ, एग्जाम फी का बात किया जाए तो 1500। नीचे में एक्सेप्ट का ऑप्शन होगा, एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखोगे। इसके बाद प्लीज चेक पे क्लिक करोगे। जैसे ही प्लीज चेक पे क्लिक करते हो, नीचे में क्लिक here पे क्लिक करना है। तो क्लिक here पे जैसे ही नीचे में भी ऑप्शन मिलेगा उस पर क्लिक कर देना है। कभी-कभी इनवैलिड शो करेगा या कुछ और लिखा आएगा तो घबराना नहीं है, 24 से 48 घंटा इंतजार करना है, ऑटोमेटिक ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। कुछ करने का यहाँ पे जरूरत नहीं है। ऊपर में एक ऑप्शन नहीं दिख रहा है क्लिक here, उस पर जैसे ही क्लिक करोगे, जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करोगे सारा डिटेल ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। आपको कुछ करने का जरूरत ही नहीं है। ऊपर में क्लिक here का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करना है। सारा डिटेल मैं बार बार बोल रहा हूँ ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करते हो सारा डिटेल फिल हो गया। इसके बाद आपको अपना सेंटर, मीडियम, ये सब चीज़ तो सेलेक्ट कर लो। उसके बाद अगर आपका फोटो और सिग्नेचर अपडेट होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो हम अपडेट कर देंगे। अब यहाँ से आपको सबसे पहले मीडियम इंग्लिश लिखा होगा, अगर आपको इंग्लिश में एग्जाम देना है तो इंग्लिश रहने दीजिएगा, हिंदी में एग्जाम देना है तो हिंदी कर दीजिएगा। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। इसके अलावा बच्चों आपको क्या करना है, एग्जाम सिटी नेम, जिस शहर में आप लोग एग्जाम देना चाहते हो उस शहर को सिलेक्ट करोगे। अगर आपको इंग्लिश में एग्जाम देना है तो इंग्लिश, हिंदी में एग्जाम देना है तो हिंदी। इसके बाद एग्जाम सिटी नेम को सिलेक्ट करना है, कौन से शहर में आप एग्जाम देना चाहते हो यहाँ से देख लीजिएगा, जो भी आसपास सेंटर होगा उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे उसको सेलेक्ट करोगे इसके बाद क्या होगा, एग्जाम सेंटर नेम उसको सेलेक्ट करना है, जो ऑप्शन आएगा उसको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद कुछ करने का जरूरत नहीं है। इसके बाद क्या करना है, सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करोगे आपको बोला जाएगा कि फोटो और सिग्नेचर अपडेट नहीं है, तो उसको सबमिट सक्सेसफुल हो गया, लेकिन आपको फोटो और सिग्नेचर अपडेट करना, तो ऊपर में स्क्रॉल अप के आना है, फोटो और सिग्नेचर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखना है यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर अपडेट नहीं है, जिनका अपडेट होगा सीधा पेमेंट का ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, जिनका नहीं होगा उनको फोटो और सिग्नेचर को अपडेट कर दीजिए। पासपोर्ट साइज फोटो और सिग्नेचर पेन से लिख दीजिए व्हाइट पेज पे, उसको स्कैन करके अपडेट कर दीजिए, सिंपल सा बात है। तो मैं यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर अपडेट कर देता हूँ।
अपडेट करने के बाद, फोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पे अपडेट अपडेट पे क्लिक करना है, दोनों अपडेट हो जाएगा सक्सेसफुल। उसके बाद ऊपर में पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, पेमेंट पे क्लिक कर देना। यहाँ से बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग को सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही उसको सेलेक्ट कर लोगे, इसके बाद बिलडेस्क का ऑप्शन मिलेगा, इसको टिक करना है। नीचे में पे का ऑप्शन मिलेगा, आपको पे कर देना है। जैसे ही पे पे क्लिक करते हो, यहाँ पे फिर से पे पे क्लिक करना है। जैसे ही पे पे क्लिक करोगे, आपके पास net banking, debit card, credit card, UPI, बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। क्यूआर कोड स्कैनर, मैं स्कैन करके यहाँ से पेमेंट कर दे रहा हूँ। आप लोगों को जिसके थ्रू पेमेंट करना उसके थ्रू पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। जैसे ही पे करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। जैसे ही पेमेंट करते हो आपके सामने सक्सेसफुल लिखा आ जाएगा। मान लेते हैं पेमेंट करते हो पैसा डिडक्ट हो गया, लेकिन यहाँ पे सक्सेसफुल नहीं लिखा आता, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। दोबारा से लॉगिन करना है, मेरा मतलब है दोबारा से ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। इसके बाद क्या करना है, एग्जामिनेशन वाला स्टूडेंट्स वाला सेक्शन, एग्जामिनेशन वाला section, online application form, online application, ठीक है। यहाँ से फाउंडेशन को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद क्लिक here पे क्लिक करना है। इसके बाद क्या करना है, एक्सेप्ट नीचे पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है। रजिस्ट्रेशन नंबर लिखने के क्लिक here पे क्लिक कर दो। जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, सक्सेसफुल दिसंबर 2024 एग्जामिनेशन। अब आपको रिलैक्स रहना है। यहाँ से प्रिंट सबमिट फॉर्म को प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अपने पास रिकॉर्ड के तौर पे रख सकते हो। तो Chartered Studies हमेशा नया वीडियो लाता है। दिसंबर 2024 का एग्जाम फॉर्म फिलिंग यही है सही तरीका, प्रोसेस। कुछ लोग क्या करते हैं, पुराना वीडियो को अपलोड कर देते हैं। Chartered Studies ऐसा नहीं करता, हमेशा नया वीडियो लाता है। अब आपको करना क्या है, वीडियो को शेयर करना है। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप लोग चाहते हो कि दिसंबर 2024 के एग्जाम में पास करना तो सब्सक्राइब करके जरूर बताइएगा। सब्सक्राइब कीजिएगा तो जरूर अच्छे मार्क्स से पास करोगे, तो सब्सक्राइब जरूर कर दो। भगवान कृष्ण का आशीर्वाद बना रहे। जो बच्चे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए, सब्सक्राइब करेंगे जरूर अच्छे मार्क्स से पास करेंगे। एक बार फिर से बोलना है, फॉर्म फिल करने का आखिरी डेट 15 अक्टूबर 2024 है। बच्चों वीडियो को शेयर करें प्लीज। बच्चों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि सीएमए रिलेटेड एक भी अपडेट और न्यूज मिस ना हो पाए। प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, हंसना नहीं है, सब्सक्राइब करके ही जाना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।